दर्शकों सी भारत वामपंथी उग्रवाद का दंश जिल रहा था उग्रवादियों द्वारा देश के विभिन हिस्सों में शांती भंग करने की कोशिश जानी है नक्सरवाद के हर फॉर्म को हमने पराजित करना पड़ेगा शेए बंदुख वाला भी है और कलम वाला भी नक्सलवाद हमें इन सब का काट निकालना पड़े माननिय प्रथानमंतरी श्री नरेंद्र बोदी के नेत्रित्व में ग्रिहम अंत्राले ने वामपंति उग्रवाद के समूल नाश के लिए कार्ये प्रारंब किया और पूर्व की डिफेंसिव नीती को दरकिनार कर इन उगरवादियों की गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए एक व्यापक आक्रामक रण नीती अपनाई इस नीती के तहट सुरक्षा बलों ने नए नए इनोवेटिव तरीकों से नकसलियों को घेरा और एक जुट अभ्यान चलाया जिसमें सुनियो जित सैन्य अभ्यान, कुफिया जानितारी, उगरवादियों की फंडिंग पर निगरानी, सीमा नियंत्रण, जन जागरूगता, मजबूत कानूनी उपाई और सामुदाइक सह भागिता शामिल है नकसली उगरवादियों की फंडिंग पर निगरानी से उनकी सक्रियता को कमजोर करने के लिए विभिन स्तरों पर कानून प्रवर्तन एजेंसिया मिलकर एक सैयुक्त मोर्चा बनार कर महत्वपून जानकारियां साज़ा कर रही है इसके साथ ही नकसली फंडिंग चैनलों को रूखने के प्रयास में समन्वय के लिए प्रवर्तन एजेंसियों, विद्धीय संस्थानूं और अंतरराष्ट्रिय भागितारों के साथ मिलकर काम किया जा रहा है उग्रवादी पैटर्ण, विसंगतियों और विद्ध पोशन के संभावित सुरोतों की पहचान के लिए एकत्र किये गए डेटा का सावधानी पूर्वक विशलेशन किया जा रहा है इस प्रक्रिया का उद्धीश यर उग्रवादी वित्तिये नेटवर्ग को बाधित करना और वित्त पोशक पर कानूनी कारवाई करना है केंद्र ने प्रभावित राज्यों के सरकारों के साथ समन्वय में सुधार करने के लिए कई सफल पहल की है इसमें केंद्रिय सशस्त्र पुलीस बटालियन, हेलिकॉप्टर, प्रशिक्षन, राज्य पुलीस बलों के आधुनी की करण के लिए विभिन्न साधनों की मदद शामिल है जिससे जनता को सुरक्षित रखने में मदद मिलेगी SRE योजना के अंतरगत पिछले चार वर्शों में वामपंथियों गुर्वाद प्रभावित राज्यों को 1285 करोड रुपे जारी किये गए और केंद्र सरकार में पिछले 9 वर्शों में SRE योजना के तहट धन के रिलीस में लगभग 124 प्रतिशत की बृत्धी की साथ ही केंद्रिये एजन्सियों को चार वर्शों में 73 करोड कैंप इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए और 6 अस्पतालों के उन्नयन के लिए 12 करोड 6 लाग की साहेता मिली है उग्रवाद से जोड़े अपराद कानूनों को मजबूत किया गया त्वरित न्याय सुनिश्चत करने के लिए अदालतों में नक्सल समंधी मामलों को तेजी से निप्टाने पर जोड़ दिया गया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के मार्ग दर्शन में ग्रिह मंत्री अमित्शाह की बनाई आक्रामक रणनीती ने नक्सल उग्रवाद के खिलाफ माहौल ही बदल दिया काठ मांडू से तीरुपती तक रेड गॉरिडॉर बनाने की बाद करने वाले बामपंथी उग्रवाद अब कुछ ही जिलों तक सिबट कर रह गए है ये एक इमांदारी से क्रियानवित अक्रामक रणनीती की शक्ति का प्रमाण है कि हिंसा को समाप्त कर स्थाई शांती स्थापित करने के सपने को साकार किया जा रहा है